कि जवानी की बदली बुड़ा पे में बरस गई, मीडिया की गोरी राज नीती के गले लिपट गई, हरे किस्मत के फोड़े देखो राहूल जी कुमारे रेगा और तिगी राजा से छोरी पड़ गई क्या बात है जिंदवार क्या बात है क्या बात है पर भीकारी भी दना दन वाटसब दोड़ा रहा और इंटरनेट पे दिखा रहा है फेस्बुक का नया खेल थोबला भी उसका लाइक करना जिसके माथे में खोप रेकानी तेल सब एक दूसरे की वाल पे फोकर चकर खा रहा है और छोरे छोरियों के नाम से प्रोफाई बना कर छोरो को उल्लू बना रहा है तब पंक्तिया पढ़ता हूँ, क्ये फेस्बुक का खेलने निड वहाला जिस छोरी को मैंने रिक्वेस्ट भेज़ी हो निकला मेरा साला एएक छोरी एक छोरे के हर बात मेरा जी है पर छोड़े को पता ही नहीं कि उसके पिता जी है मैं अब कोई लाइन में खड़ा नहीं रहना चाहता है और मैं तो हकीकत के था हूं बात बताने की नहीं लिकिन मेरे मंसौर में वो ATM के महाँ से दो कतारों में से एक लड़का एक लड़की को लेके भाग गया मैं अब केश मिलने से पहले उनके नहीं मिल गए तो लेकिन निकल लिया तो मैंने का यार एक काम करो इन लड़के लड़की का नाम क्या था जरा नाम तो देखो इनका तो मैं लोकल चेनल पे टीवी के लोकल चेनल पे उनका नाम देख रहा था तो नाम देख रहा था, लोकल चैनल पर एक लड़के का नाम, लड़की का नाम क्या था तो चैनल में लगा रहा था, जैसे ही तो उससे पहले आस तक चैनल चल गया और वो आस तक में मोदी जी का भासन आ रहा और मोदी जी बड़ा शांद से कह रहे बेन और भाईयो कतार में खड़े रहे कर आपने जो संगर्स किया है उसका परिणाम कुछी दिनों बाद मिलेगा अब मैंने का कि जो लड़का लड़की लेके भागा उसका परिणाम तो साल बर से पहले नहीं आ सकता बिलकुल मौलिक टिपणी सरन टिपणी मैं तो मौली की करता हूं बड़क कभी छोटी कर देते हैं उसको जबर जबर जया देगा अब बात है जिन्दा बात मुन्ना क्या करारी बात कही है मेरे हो समस्या है जिवनी ये मेरी खुद की समस्या है खतम ही नहीं होती है खतम ही नहीं हो जाती है घुम फिर के मेरे पास ही आ जाए समस्या है ना कैसे है लेकिन इस बड़े मज़ पर खड़ा हूँ रात को तीन मज़े उठा के मेरी वाइप मेर से पूछती है कि कटप पाने बाहुवली को क्यों मारा अब दुख मुझे इस बात का नहीं है कि रात को तीन मजे मेरी नीन खराब हुई दुख मुझे इस बात का गाज हिंदुस्तान में हराद में पूछ रहा है कटप पाने बाहुवली को क्यों मारा कटप पाने बाहु वली को क्यों मारा कटप पाने बाहु वली को क्यों मारा पर कोई एक पूछने को तयार नहीं है कि याकुब ने 257 बे गुनाओं को बंबी स्पोर्ट में क्यों मारा जिंदाबार बहुत बड़ी है बन्ना उल्टे 40 लोगों ने चिठ्थी दे कर पूछा था कि याकुब को क्यों आदी रात को कोट खुलवाई गई थी आदे लोगों ने चिठ्थी दे कर पूछा था कि याकुब को क्यों मार रहे हो अरे देश के कानून को तुम मजभ के चसमें से देख रहे हो किसी अपने का खून बहता तो तुम्हें पता चलता तुम किसके लिए चित्थी बेज रहे हो क्या बात है जिन्दावार तो क्या करा अपनी खुद की समझ से हैं खतम लिए लेकिन बड़े बुजुर्ग लोग यहां बेठे हैं अगर जीवन की सबसे साकसा समझ से आपके बीच में रख दूँ तो फिर हाथ खोलकर आशिरवाद देना एक बात तो मैं आपको बता नहीं भूल गया मैं केवल पांच मिनिट पढ़ता हूँ क्यूंकि हमें आज दादा तक पोचना है क्या मतलब जादा माता भोड़ी मैं करता भी नहीं लगिए कि जीवन की अगर सबसे साकसा समझ से आपके बीच में रख दूँ तो फिर हाथ खोलकर आशिरवाद देना कि इस दुनिया में जिसने समझ से को हरा है आज वो इस समझ से किरा है कौन समझ से किरा है कि मिट्टी के एक लोंदे को जीवन भर तरासा करते है काजल की एक टीकी से बलाओ को टाला करते है जीवन का अमरित हमें पिला खुद मोट का जहर पी जाते है इस दुनिया में और कौन है माबाप के सिवा जो चेहरे की जुर्यों में भी समझ से किरा है बुड़ापे में वही माबाप चश्मे के काज़ बदलवाने को तरस जाते है क्या बात है जीवन की भागा दोड़ी में कोई चेंसे नहीं सो रहा किसे मिली दोलत तो नाम के लिए रो रहा और किसे मिली सोहरत तो काम के लिए रो रहा सुबह से साम तक घड़ी के काटे की तरह भाग रहा पर काम किसी का ही नहीं हो रहा और सही में नहीं हो रहा हिंदुस्तान की सबसे पहली समस्य यही है काम नहीं हो रहा जिससे पुछो बोले मेरा काम नहीं हो रहा यार उससे पुछो, बोले मेरा काम नहीं हो रहा यार, इससे पुछो, बोले मेरा काम नहीं हो रहा यार, और मैं कि रहा हूँ कि हिंदुस्तान में भरपूर काम हो रहा है, 34 करोड थे अपन, जब अंग्रेज भाग के गए थे, यह कर अब 20 करोड हो गए, फिर बोल रहा हो काम नही जिसको करना उससे आपड़ा सब कोई नी पूझ रख तेरी केपिसिटी कित्ती है क्या बात है और मैं इस राजस्थान की धरापर खड़ाओं प्यारे भारत देश पर एक एसान करो फोकट की भीड़ इस देश में मत भरो और दस निकम में पेदा करने से ज़्यादा अच्छा है एक राष्ट भक्त महारणा प्रताप इस धरापर पेदा करो जिंदाबाद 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 की जरूब निए थी वो भारत न अच्छे पेदा को नहीं कर रहे महारणा प्रताप पेदा क्या अपनी तो हालत ख़राब हो रही ने समय भी केसा केसा दिन दिखा रहा खाने को कट आरे में रोटीनी पर भीकारी भी दना दन वा पंगता हूं कि समय है और किश होती है किसमत को बदल जांएं उसके ऐसे कर स dish करता हूं कि क्या होती किस्मत क्या कि कि आलग के पाल की आ कि पालती जए कनया लालकी डिल्ली में घटना देखो बड़े कमाल की चार लोगों ना गादी फाड़ी मिलके लोग पाल की पर किस्मत पलड़ी तो खाली केजरी वाल की किस्मत है थोड़ा ओर लाइट कर देता हूं जल्दी समझ में आ जाए का आपको बड़े बुजर्ग लोग भी यहां बेठें गले लिपड़ गई किस्मत के फोड़े देखो राहूल जी कुमारे रहे और दिग्जी राजा से छोरी पड़ गई क्या बात है जिंदाबार यह होती किस्मत तब पंक्तिया पड़ता हूं कि समय भी कैसा कैसा दिन दिखा रहा खाने को कटो रहे में रोटी नी पर विकारी भी दना दन वाटसब दोड़ा रहा और हकिकत कर दाए कित्मत होती है चार पंक्तिया आ प्रता हो आखरी पंक्ति तक पोचने की कोसिश करना आल की के पाल की जैक नईया लाल की दिल्ली में घटना घटी करदाने में और अन्ना जी की उमर निपड़ गई अं निपादे अचन बात यह होती ही किसमत, तब पंक्तिया पढ़ता हूँ, यह इक को बिलकुल बंद कर दो, हाँ इक को बंद कर दो, मेरा वे से ही वेवस्ती थी, हाँ बढ़िया, कोई दिक्कत, आप सही है, सही तो कुछ ने कुछ किया ही नि उन्हों सही कहा से होगा, कुछ करो यह, होता एक बाई समय कभी भी बदल सकता है, मानुमने पढ़ती है, इसलिए पंक्तिया पढ़ता हूँ, कि समय भी कैसा अच्छा है, फेस्बुक भी चलाते होंगे, कितने लोग चलाते हैं फेस्बुक, सारा वही काम है, इंटरनेट पे दिखा रहे हैं फेस्बुक का नया खेल, थोबला भी उसका लाइक करना, जिसके माथे में खोप रहा नहीं तेल, सब एक दूसरे की वाल पे फोकट चक्कर खा रहे हैं, और छोरे छोरियों के नाम से प्रोफाइल बना के छोरों को युल्लू बना रहे हैं, वाँ, सही है, सही के रहा हूँ, ये फेस्बुक का खेले निराला, व अब आपने हर मंदीर पे मन्नत मांगी थी, कि हमारे घर पे लड़का पेदाओ, वो नालायक भी फेस्बुक पे सुनिता बनके बेठावा है, वाँ, तब पंक्ते पढ़ता हूँ, के फेस्बुक का खेले निराला, जिस छोरी को मेने रिक्वेस्ट भेजी हो निकला मेरा सा का रहे है, और जिसको महले में कोई नहीं पूस्ता, वो भी फेस्बुक पे हजार अजार दोस्त बना रहे है, क्या बात है, जिसको महले में कोई नहीं पूस्ता, वो भी फेस्बुक पे हजार अजार दोस्त बना रहे है, और कास ये फेस्बुक की सुविदा द्वापर में भी होती तो भगवान सरी कृष्ण को ढूंडने में गरिब सुदामा को इतनी तकलिफ नहीं होती है क्या बात है जिंदा बात नहीं बात तब पंक्तिया पड़ता हूं कि समय भी कैसा कैसा है और हिंदुस्तान में तो हलत ख़़ा है सही किरा मतलब दो महिला कर रोड पर ल इमदाबाद थे मैं अभी इमदाबाद गया था क्यूक्ई इमदाबाद इसलिए गया क्यों मेरे सासूजी मां एडमेट थे ना थे हल चल जानने के लिए मिरत circuits perfect अजा बैसाब या नमकीन की दुकान का है उसने का आप एक काम करो मुबाइल नमबर लो इस पर फोन लगा देना नमकीन वाला यही नमकीन लेकर आ जाएगा आदमी खुद भी उलज रहा हैं दूसरों को भी उल जा रहा है मैंने उस पर फोन लगा तो उस पर केसर चल लुई टैना लिए लेंदेन की जानकारी के लिए तीन नमबर दबाइए पिछले मेनु मपश जाने के लिए पांच नमबर दबाइए मैंने फिर एक नमबर दबाया तो फिर नएके सट शुरू बोले नमकिन की विश्टरस रंखला में आपका स्वागत है सेउ के लिए एक नमबर दबाईए गाठिये के लिए दो नमबर दबाईए मिचर के लिए तीन नमबर दबाईए पिछले मेनमो आपे जाने के लिए पांच नमबर दबाईए अभी खतम नहीं हुआ है अभी चल रहे है मैंने फिर एक नमबर दबाईए तो फिर नहीं के सट शुरू बोले सेउ की विश्टरस रंखला में आपका स्वागत है लोग की सेउ के लिए एक नमबर दबाईए फिकी सेउ के लिए दो नमबर दबाईए चरकी सेउ के लिए तीन नमबर दबाईए पिछले मेनमो आपे जाने के लिए पांच नमबर दबाईए मैंने फिर एक नमबर दबाईए तो फिर नहीं के सट शुरू बहुत लोग की सेहों की विसे स्पेकिंग में आपका स्वागत है पचास ग्राम के लिए एक नमबर दबाईए पचास किलो के लिए दो नमबर दबाईए पचास कुंटल के लिए तीन नमबर दबाईए पिछले मेनु मुआ पर जाने के लिए पांच नमबर दबाई है, अब यहां मैं चूक गया, मेरे से पचास कुंटल बटन दब गया, तो मैंने फोन करते हैं, मैंने के सेव सासू जी को खानी के पुरे खांदान को खिलानी है, तो मजे तो आप लेना, फोन सामने वाले का आया भाई साब अभी किसी ने इस नमबर से पचास कुंटल शेयुक करिये, मैंने के किसने करी, बोले। नमबर यही था, मैंने के देखो ऐसा है, यह फौन मेरे पंदरा भाई चलाते हैं, आपको किससे बात करनी हैं ? बोले जिसने भी फौन लगाया तो उससे बात करने के लिए क्या करना पड़ेगा, मैंने क्या अब तू सुन बेटा, हीरा लाल से बात करने के लिए एक नमबर दबाईए, पन्ने लाल से बात करने के लिए दो नमबर दबाईए, पसंदिलाल से बात करने के लिए दो नमबर दबाईए, जमना लाल करने के लिए बात नमबर दबाईए, अगले ने फोनी काट दिया अपन तो मालवा मेवान वाला आदमी हर प्रोब्लम से नी पढ़ सकते हैं मैंने का जीवन में समस्या कई से भी आ सकती मैं बड़े मान पर खड़ा हूं मैं आदरनी मोधी जी राहूल जी सोनिया जी आडवानी जी गटकरी जी जेटली जी रादना मेरी समस्या है कि यह लोग मेरे को नहीं जानते हैं जीवन में समस्या कहीं से अच्छे है जहां कोई पत्रकार हो तो मेरा हाथ जोड़के निवेदने कल पेपर में मेरा नाम मुन्ना बेट्री छापना क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले भी एक कविसमेल में गया था वह समस्या हो गई कि आपका नाम ही नहीं है पेपर में पूरी रात किसके साथ औरत फर्रत है आप समस्या है जीवन में समस्या कैसे है लेकिन मैं एक बात तो आप से पूछना ही भूल गया मैं उदर मंसोर मालवा की तरफ से आया हूं यह शेखावटी का एरिया है आपको मेरी अपासा समझ में आरी पीछे तक कोई टेंसन तो नहीं आएगी क्यों नहीं आप कौन सा लंडन में बेठे हो बेठे तो आप भी हिंदुस्तान में ही हो ना अब और कहा से अंग्रे जी में तो सुनाने से रहा है जीवन में मनोर जी यहां बेठे हैं कहीं बात टीवी पे जा है का मैंने इंकी बात मान ली अपनी एक सीडी बन वही 25-30 काप्या करके एक सभी चेनल पर बेज दी पहला फोन डिसकावरी से आया हा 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 बोले पूरी दुनिया के जानवर चांट हमारे तू के सबच गया हा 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 अच्छा मेरी का नाक लंबी थोड़ी के पैकेट पर चिपकाएंगे वनकर लेना ओ ता मनौर जी का इलो घी घा हुए तो यह दिख रहे बोले इनका तो है ये तेरा फोटो तो वहां चिपकाएंगे कैन अट लिगी खाने क्या परिनाम होते हैं और बिदिता करता है आदमी दूबला बतलाओ तो लोग माजने खराब करते है और कोई मेटर वाली बात नी हलाख कि दूबला आदमी हो कोई फरक नी-पड़ता है کन्फिडेंस होना चाएए लुपनिए कि अचिछ दुनिया को उसने जीता जो गुद्धी और साहस से बना भीर, वरना एस्वर्या लेगिया अभी सेट ने केट्री ना लेगिया रनवीर सल्मान ने ऐसी बाड़ी रख्के कौन सा मार लिया तीर क्या बात है जिंदाबार कॉन्पिटेंस होना चीए न वो सल्मान खान से मेरे को फिर याद आया कुछ लोग केते हैं क्या बात है जिंदा बात ना तो तुम बजरंगी हो ना हो भाईजान क्योंकि बजरंगी बनने के लिए तो सीने में प्रभू स्री राम को बसाना पड़ता है क्या बात नी सही की रहो में बजरंगी को यूँ ही बन जाता कि हिंदुस्तान में उस पवन पुत्र की लीला को कोई अब तक समझ न पाया भकतों की पीडा को हरते जब जब संकट आया अरे थलसे लेकर नब तक में जिसने तूफान मचाया लंका फूकी परवत तोका रावान को धंकाया और कई असुरों के छक्के छुट गए गोटे की एक जपेट में त्रेता यूग में घुसद स्री लंका के गेट में और कल्यूग में निकले बराक अबामा की जेब में क्या बात है जिंदा बात भाई और ताली तो बजा दी पर मालूम किसी कोई नहीं के बराक अबामा की जेब से बजरंग बली किसे निकल गए तो मैं आपको बताता हूँ बराक अबामा इंदूस्तान आया था तो लाल कृष्ण आडवानी जी की लड़की ने उनसे पूछा बोलो अबामा जी आप भी बजरंग बली के फेन हो तो अबामानी जी ने जेब से मूर्ती निकाल के बता दी बोले आप फेन की बात करते हो मैं इंको साथ में लगे गुमता हूँ और मैं इस बड़े मंज पर खड़ा हूँ मैं साबित कर सकता हूँ कि बराक अबामा वाकई बजरंग बली का फेन था उसके कर्म भी बजरंग बली जैसे थे जिस तरह बजरंग बली ने श्री लंका जाकर असूरो को मार कूट के समंदर में फेक दिया था उनको रावण से पूछने की जरौत पड़ी थी क्या नी पड़ी बरा कोबा मानवी पाकिस्तान से लादियन को उठा के मार कूट के समंदर में फेक दिया उनको पूछने की जरौत पड़ी थी क्या क्या बात है मन्ना क्या बड़ा परी करो के अमेरिका की महा के तो भीकारी तक गुमते हैं वही जात के प्रभाव में अपनी कंडिसन तो यह अपन रोड़ पे लोड़ जाते अलुपयाज के भाव में कि बजरंगी बनने के लिए सीने में प्रभुस्री राम को बसाना पड़ता है और भाय जान बनने के लिए इस देश की मिट्टि को अपने सर पे लगाना पड़ता है जिन्दाबाद जिन्दाबाद इस देश का असली ही रो तो यह की था भायजान जो पूरी दुनिया में था इस देश की शान गंगा सा पलित्र था जिसका इमान एक साहर रखता था गीता और उर गुरान कभी नहीं किया किसी धर्म का अपमान आखरी सांस तक कर गया इस देश के नाम बच्चा बच्चा करता था जिसे गर्वस सलाम कोई साधारा नहीं था हो इंसान पुरी दुनिया कहती थी उसे मिसाइल मेंने अप्जे अब्दुल कलाम जिंदा बाद जिंदा बाद बारत माता की मैं केवल पांच मिनिट पड़ता हूँ क्योंकि हमें आज दादा तक पोचना है क्या बात है यह टेक्निक होती है हाला कि हिंदुस्तान में अब्दुल कलाम इसलिए फेमस थे क्योंकि उनके पास टेक्निक थी और हिंदुस्तान में हर वो आदमी फेमस है जिसके पास टेक्निक है मैं हुई हूँ लगा ही रहा कि नहीं लगा रहा इत्ती देर से और अपन तो मालवा मिवार के आदमी अपने पास तो पचासो टेक्निक है मैं अबी उदेपुर गया था कविसम मिलन करने के लिए तो है सहेलियों की वाड़ी में घूम रहा तो एक अंग्रेज की कार के उपर कुट्टे ने टांगुंची कर दी अब वो अंग्रेज अंग्रेजी में भगा रहा कुट्टे को गो फ्रोम हीर गो फ्रोम हीर गोपनों कुट्टा भी सकल देख रहा कि मेरे को नहीं के रहा है क्योंकि उसको अंग्रे जी आती नहीं है तो मैं पास में गया उसके मन के भाई साब हिंदुस्तान है अब कुट्टे को ऐसे नहीं भगा तो टेकनिक लगानी पड़ती है भाग गया कुट्टा अपने हां तो चोटी चोटी टेकनिक माता भैने बेटी भी यहां पर इतनी देश से किकी कर रही इनको को कम टेकनिक आती है क्या हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा कर किसी के पास टेकनिक है तो माता भैनों के पास सबसे ज़्यादा मैं बस के अंदर अगर इनको खिड़की वाली सीट तो इनकी टेकनिक शुरूब जाते ही के मैं बिल्कुल भाउक हो के बोलती है भाई साथ थोड़ा उदर खिसक जाओ नहीं मेरा जी घबरा रहा है ने अगर वो फिर भी सीट नहीं छोड़े तो हातों आद दूसरी टेकनिक क्या बात है मालूम पड़ा के वो सीट तो ठीक है आगे पीछे की भी खाली है चार पास तो नीचे ही उतर जा और कभी-कभी तो पूरी बस खाली करा देती है मतलब गुरूर मेरा ऐसा दावा है कि अगर कोई मर जाए ने वहाँ पे पचास महिला है रो रही हो तो मेरा दावा है कि दस ही रोरी होती ही बागी की चालिस तो है करके काम निकाल लेती है सही कि रहा हो मेरे पास में कोई सांत हो गया तो मैं पीछे ही पीछे ख़़ा हुआ तो तीन महिला टेकनिक से ही बाते कर रही वहालुम ही रहा पतायोन कही आरो ही का धाकरी। वहाली दूसरी वाली से इधी उनके पून लगा तो तो पास वाली ने भी टेक्झिक झाईन कहन पूछे हैं जान नंबर वॉर। तो पास वाली ना फिर टेक्निक से नंबर फसा है बोले 98276296000 आजबत मुनना अरे मज़े तो आप लेना वो पीछे दा तीसरी लेडिस बोली बोले चुपो जाओ दीदी रो मत आके जिरो लगा लेना राजस्तान किसी में वाँ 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 अद्बत खेल मनना भाई गट्ट